नमस्ते फ्रॉम गाइस, मैं हूं Arvind and welcome back to YouTube channel. तो दोस्तों आपको पता ही है कि जी मूवी का trailer Mrs Chatterjee versus Norway आ चुका है। इंडिया में बहुत से जो है उसके ऊपर बातें हो रही है। हमने एक वीडियो बनाया था पिछली बार, उसमें भी लोग बहुत से कमेंट में बहुत सी चीज़ें लिख रहे हैं। तो इस वीडियो में हम आपको ये जानकारी देंगे कि Norway में क्या चल रहा है, Norway की मीडिया इसके बारे में क्या बोल रही है, और साथ ही साथ मैं आपसे कुछ आर्टिकल शेयर करूंगा। आर्टिकल्स होंगे जो कि उस टाइम चाइल्ड वेलफेयर सर्विस के जो हेड थे वो अब क्या बोल रहे हैं, कल ही उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था। और ये जो फादर हैं इन बच्चों के वो क्या बोल रहे हैं, who is still residing in Stavanger. और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि are we biased towards Norway, कि हमने सिर्फ रोजी पिक्चर ही दिखाई है Norway की, या फिर we are also telling something which is not good in Norway, right. तो इसी से इसी मुद्दों पे ये वीडियो होगा और अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो प्लीज़ देखिए इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक। हाँ जी दोस्तों, तो जो हमारे पिछला वीडियो था उसमें जो कुछ कमेंट्स थे उनके रिप्लाई मैं इस वीडियो के एंड में दूंगा। बट सबसे पहले मैं आपको ये जानकारी देता हूँ कि Norway में क्या रिएक्शन हुआ है इस ट्रेलर का। तो जितना इसका एक, मैं बोलूँगा एक धमाकेदार रिएक्शन इंडिया में हुआ है, उतना ही रिएक्शन इसका I would say यहाँ जो नॉर्वेजियन मीडिया है, यहाँ के जो लोकल न्यूज़पेपर्स है, उनमें भी इसकी डिस्कशन चल रही है, राइट। तो देखिए, सबसे पहले तो ये सोच के ही कि किसी का बच्चा छीन लिया जाता है, देखिए ग्राउंड्स कुछ भी हों, बट एज एन इंडियन मैं आपको बता देता हूँ कि my heart वीप्स कि अगर मेरे बच्चे के साथ ऐसा होगा so I will be sad, so I am totally you know मेरी पूरी जो है सांत्वना वो पेरेंट्स के साथ है, राइट। अब वो डिसीजन जो चाइल्ड वेलफेयर ने लिया वो सही था या गलत था, that is different. मैं किसी को यहाँ पे I am not trying to you know blame whether the parents और द चाइल्ड वेलफेयर सिस्टम. हमारा मकसद सिर्फ यही है क्योंकि इंडिया में जो है वो एक स्टोरी चल रही है, मूवी आपको एक स्टोरी दिखाएगी, बट यहाँ Norway में लोग क्या बोल रहे हैं, Norway का मीडिया क्या बोल रहा है, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो देखिए, अभी जो आपको दिख रहा है यहाँ पे स्क्रीन पे, ये जो है आप खुद इसको पढ़ सकते हैं, you can translate it, तो मैंने भी ये ट्रांसलेट कर रखा है। तो उस टाइम पे ये जो अपने एक भाई साहब हैं जिनका नाम है जी गुन्नार थॉरिसन, हमने इनसे कांटेक्ट किया था Facebook पे, बट इन्होंने कहा कि he doesn't want to reply back, क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी जितना भी इनको पता था उन्होंने इस रिपोर्टर को बता दिया है। तो हम उन्हीं का जो है पीस वो आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो ये क्या बोलते हैं, ये बात करते हैं कि 2011 के समय ये स्टावेंगर जहाँ पे ये केस हुआ है, he was heading the child welfare system, right. तो इनका मानना यह है, इन्होंने भी ट्रेलर देखा है, ये बोलते हैं कि सबसे पहले तो जिन्होंने ये मूवी बनाई उन्होंने ना इनसे कांटेक्ट किया ना चाइल्ड वेलफेयर सर्विस से कांटेक्ट किया, राइट। इन्होंने जो है वही पिक्चर दिखाई है, पिक्चर में दिखाया है जो कि मदर की साइड की स्टोरी है। इनफैक्ट जो फादर है उनका भी एक आर्टिकल है, वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा और वो भी क्या बोल रहे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। बट ये बोलते हैं भाई साहब कि ये जो केस था ये सिर्फ कल्चरल डिफरेंसेस के ऊपर नहीं था, राइट। हमने बहुत सी चीज़ें पाई which were little bit aberrant, ठीक है, और इसी के कारण जो था चाइल्ड वेलफेयर सर्विस ने उनके बच्चों को जो था जी उनसे अलग कर दिया। अब डेफिनेटली मेरे को तो सोच के ही बहुत डर लग रहा है कि अगर कभी हमारे साथ ऐसा हो तो मतलब it is really very you know shocking thing. But ये बोलते हैं कि ये हम सभी के साथ नहीं करते ऐसा, this was a real extreme case, right. और मैं ये न्यूज़ आपसे इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि देखिए मेरा पॉइंट ये नहीं है कि Norway में हर चीज़ अच्छी है, बट पॉइंट ये है कि गलत डर, जो एक वहम है, जो एक डाउट है और फियर है लोगों के मन में, वो नहीं होना चाहिए, राइट। तो ये ऐसा नहीं होता, यहाँ पे कितनी इंडियन फैमिलीज होगी, बहुत सी इंडियन फैमिलीज है। हम खुद यहाँ छः साल, एवा जो है हमारी बेटी वो छः साल की होने वाली है, तो हमारा तो आज तक कभी इन लोगों के साथ we have never been you know child welfare service का कोई आया हो देखने घर में। तो इसलिए अपने एक्सपीरियंस से ही मैं बता रहा हूँ और साथ में जो न्यूज़ में, और मैं अभी बाद में इस वीडियो के बाद में कई ऐसे लोगों के साथ भी इंटरव्यू करूँगा जो कि यहीं पे मतलब पैदा हुए हैं और बड़े हुए हैं, राइट। तो हमारा एम बस यही है कि जो एक डर है वो लोगों में ना फैले, राइट। तो इसीलिए मैं ये सारी जो न्यूज़ है वो आपको बता रहा हूँ। और साथ ही साथ ये जो है गुनार थॉर्सन वो ये भी बोलते हैं कि उस टाइम जो इस केस में पॉलिटिकल प्रेशर था that was at a very high level, बहुत ही हाई लेवल का प्रेशर था, and they were kind of forced कि भैया उन्होंने जब बच्चा ले लिया उसके बाद जो इंडिया में डेमोन्स्ट्रेशंस हुई, he was called by a lot of Indian media in order to explain कि ऐसा क्यों किया गया है। और प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप चाइल्ड वेलफेयर सर्विस में you are working, you are not suppose to talk about the case because of the confidentiality, right. तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इन भाई साहब ने बोली, मैंने नहीं बोली है, इन्होंने बोली है, राइट। तो आप मेरे को कमेंट में आपने नहीं लिख देना, मैं बस आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ जो इन्होंने कहा है। So you can go through this. और फिर उन्होंने बोला कि किस तरीके से उन्होंने जो थी कस्टडी थी वो इंडिया में दे दी, क्योंकि इवन इंडिया के जो प्रेसिडेंट थे she was involve, और उस टाइम जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के हमारे जो मिनिस्टर थे Sushma Swaraj ji, she was also involve. So there was a lot of huge pressure. और एक भाई साहब हैं बहुत ही सीनियर स्टावेंगर में, उनसे मेरी बात हुई थी, तो उन्होंने भी मुझे कहा था कि this was really you know, क्योंकि पॉलिटिकल प्रेशर इतना था जब ये केस हुआ कि they had to send children back to India. और वहाँ पे भी फिर जो थी वो, क्योंकि इनिशियली जो थी कस्टडी मिली थी जो बच्चों के फादर थे उनके मम्मी पापा को, राइट। तो अब बात जब हम फादर की कर रहे हैं तो फादर क्या बोलते हैं, जो फादर हैं, मैं उनका नाम डिस्क्लोज नहीं करूँगा, आपको ऑलरेडी पता ही होगा। तो वो जो है वो अभी भी स्टावेंगर में ही है, राइट, इस सिटी में। और वो 2007 में आए थे, आई थिंक 2006 में आए थे यहाँ पे टू वर्क, क्योंकि ऑयल एंड गैस का बूम था स्टावेंगर में उस टाइम। और फिर 2007 में उनकी जो थी शादी हुई तो अगर आप अभी जो आर्टिकल देख रहे हैं तो इस पर भी इन लोगों ने खुद बताया है। ये खुद ये क्या बोलते हैं, first of all we have not contacted him because I totally understand. और उन्होंने इसमें भी लिखा है कि बहुत से लोग इस मूवी के ट्रेलर के बाद उनको सोशल मीडिया पे फॉलो कर रहे हैं and they are asking all of these questions and he wants to be in peace. तो वो इस आर्टिकल में बोलते हैं कि जब उनकी शादी हुई थी और उनका जो बच्चा था, जो पहला बच्चा था, वो he was born in India, और उसमें जो थे उनको थोड़े ऑटिज्म के वो थे, साइंस थे, ठीक है। और जब उनकी वाइफ और ये यहाँ पे आई तो फिर कुछ फैमिली सिचुएशन, हर फैमिली में कोई ना कोई सिचुएशन होती है, then the it the marriage didn't go as it was expected. और फिर 2011 में ये इशू हो गया और 2012 में उन्होंने आई थिंक सो डिवोर्स हो गया इन दोनों का। और वो क्या बोलते हैं कि इन मूवी के जो अगेन जो इनके डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, निर्माता है, उन्होंने भी इनसे कुछ भी नहीं पूछा। एंड इस आर्टिकल में उन्होंने साफ लिखा है कि I have been portrayed as a villain in this movie, right. तो और ये बोलते हैं कि मैं उन्हें सू करूंगा एटसेट्रा एटसेट्रा, उन्होंने कई चीज़ें इसमें लिखी, तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। तो और ये तो इस लेवल तक एंड में बोलते हैं कि एट द एंड क्या हुआ था कि जब बच्चों की कस्टडी इनके मम्मी पापा के पास थी, एक साल बाद जो थी, जो इनकी पहले जो इनकी वाइफ थी, उनके पेरेंट्स और उन्होंने उन बच्चों को अपने साथ ले गए। बट चलो वो तो अलग रीज़न था। बट मेरा पॉइंट अगेन यही है कि स्टोरी जो है जो मूवी में दिखाई जाएगी, अभी हमने मूवी देखी नहीं है, बट ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि it is just a one sided story. जो इधर की स्टोरी है, जो Norway की स्टोरी है, वो अभी पूरी तरीके से नहीं दिखाई गई और लोगों के दिलों में बहुत डर बैठ गया है। हमें Instagram पे कई लोग कर रहे हैं कि I think we made a mistake of moving this, और कई लोगों ने हमसे पहले भी पूछा था कि मेरा छः इतना दो साल का बच्चा है कैसे, आ, हमने बहुत सुना है बार्नेवन के बारे में। और अब तो जो है Norway को जो नहीं भी जानता था वो भी जानता है, जानेगा, और वो भी बुरे चीज़ के लिए। तो आई थिंक सो, क्योंकि हम यहाँ पे, मैं तो दस साल से रह रहा हूँ, तो आ, मेरा आई थिंक सो कि it's kind of you know एक ऑब्लिगेशन से आती है कि जो सच्चाई है इस साइड ये वो मैं आप लोगों तक दिखाऊं। और अब जो थे एक भाई साहब ने कमेंट करा था कि भाई तुम तो Norway की सिर्फ रोज़ी पिक्चर ही दिखाते हो कि Norway ऐसा है वैसा है, यहाँ सब अच्छा है, मतलब स्वर्ग Norway ही है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है। आपको हमने कई ऐसे हमारे चैनल पे आई थिंक तीन सौ वीडियोज़ हैं, उसमें से कुछ ऐसी वीडियोज़ हैं जहाँ पे हमने Norway की जो है आ, मतलब हमने तो सच्चाई जो हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से सच्चाई थी और कुछ बुरी बातें भी प्रेजेंट करी है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, और ये हमारा खुद का एक्सपीरियंस है, तो खुद के एक्सपीरियंस से बताता हूँ कि यहाँ का हमारा जो एक्सपीरियंस यहाँ के मेडिकल सिस्टम से रिलेटेड रहा है, that has not been very good. And इस मामले में मैं इंडिया के मेडिकल सिस्टम को बहुत हाई मानता हूँ। तो हमारा जो है मल्टीपल टाइम्स यहाँ के मेडिकल सिस्टम के साथ जो है थोड़ा सा वो अच्छा, मतलब it has not been a very good experience. और हमने इस पर भी वीडियो बनाया। और साथ ही साथ हमने एक वीडियो में ये भी बताया था कि यहाँ पे डिप्रेशन रेट बहुत है, सुसाइड रेट बहुत है, तो इट्स नॉट कि यहाँ पे स्वर्ग है, राइट। और साथ ही साथ आपको अगर डिप्रेशन हो रहा है तो हमने ये भी रिकमेंडेशन दी थी कि you must eat your supplements. तो हमारा मेन मकसद जो है वो ये है कि जो भी कोई Norway आ रहा है उसको हम एक रियल पिक्चर दिखाएं। और इसी वीडियो के थ्रू ये जो आ, हमारा पिछला वीडियो था और जो अभी का वीडियो है, इसमें भी हम एक रियल पिक्चर ही आपको दिखाना चाहते हैं जो कि यहाँ की साइड की है। क्योंकि आप इंडिया में बैठ के कभी नॉर्वेजियन न्यूज़पेपर तो आप पढ़ोगे नहीं, राइट? और वहाँ के गूगल सर्च आप आपको शायद बताए भी ना, योर जितने भी जो आपके पेजेस दिखेंगे गूगल पे, they will be flooded by this the local community, और वहाँ पे वही पिक्चर दिखाई गई होगी आपको। तो अब देखते हैं, हम मूवी का इंतज़ार करते हैं कि उसमें एक्चुअली क्या दिखाया है। और मूवी जो है Norway में रिलीज़ हो रही है, this has also been confirmed सत्रह मार्च को। तो we will also try to watch it here अगर समय मिलेगा, वरना इंडिया में तो आप लोग देखेंगे ही। और प्लीज़ आप भी बताएं कि क्या है। और देखिए, मैं इस चीज़ के हक में तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ कि माँ बाप से बच्चा छीन लिया जाए। तो देखिए, तो मेरा जो एक पॉइंट यहाँ पे है वो ये है कि अगर child welfare service को कुछ गलत लगता है, राइट, कि हाँ भैया ये फैमिली इसको as per Norwegian standard they are not raising the child, तो I think so child welfare system जो है अपने, उनको बोलना चाहिए कि आप Norway छोड़ के चले जाओ, अपने देश में चले जाओ। क्योंकि अब ये मेरी एक पर्सनल ओपिनियन है कि एक बच्चे को, खासकर छः महीने का या आठ महीने का बच्चा जो कि ब्रेस्ट फीडिंग पे, उसको अपने मम्मी और पापा से दूर ले जाना, that is, मैं तो इसको I am totally against it. तो this is not an very acceptable behaviour, क्योंकि there is no guarantee कि भैया फॉस्टर होम में भी उसकी अच्छी ही कदर होगी। तो मेरा सॉल्यूशन तो यही होगा कि child welfare service को कुछ गलत लगता है तो भाई जाओ अपने देश चले जाओ, वहाँ पे you can do whatever you want, but यहाँ पे ये नहीं चलेगा। But I think so separating such a small kid from her mom is uh, and her family is really like kind of a big uh, disaster as per me. But uh, अब आप लोग क्या इस बारे में सोचते हैं, और uh, तो प्लीज़ कमेंट्स में लिखिए। और um, जागरूक होना जो है that is very very necessary, right? But एक फॉल्स बिलीफ सिस्टम के साथ जागरूक होना that is not the great thing. तो हमें हर चीज़ सुननी चाहिए and you know we should read different sources and then we should make a conclusion. But again, जो हमारा यूट्यूब चैनल है, this is just you know a mode of spreading the news. तो आप भी please you are free to write comments. तो और साथ ही साथ ये जितने भी हमने आपको भी आर्टिकल्स दिखाए हैं आप खुद पढ़ सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक्स मिल जाएंगे। And please write your comments, अच्छे बुरे जो भी आपको लगते हैं, what are your views, what do you think about it, because अभी I think Germany में भी एक केस ऐसा हो रहा है, मुझे भी uh, अभी पता लगा कि there is a case in Germany about the same thing as well, जहाँ पे कि एक बच्ची को एक फैमिली से ले लिया गया है, तो और वो पिछले I think डेढ़ साल से फॉस्टर होम में ही है। So I pray for the family कि उनको जो है उनका बच्चा वापस मिल जाए एंड होपफुली uh, ऐसा किसी के साथ भी ना हो। तो uh, आपके कुछ जो भी व्यूज़ है वो प्लीज़ कमेंट्स में लिखिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। नमस्ते फ्रॉम Norway.